पर्यावरण में हो रहे प्रतिकूल बदलाव के कारण जब चिड़ियों का प्राकृतिक आवास खतरे में है, तब वरोरा शहर के यशोधरा नगर निवासी शिवशंकर यादव ने अपने ही घर के परिसर में 225 खूबसूरत घोंसले बनाए हैं और उनका पालन पोषण भी बड़े ही प्यार से करते हैं। रोजाना चिड़िया और पालतू पशु के लिए खाने पीने का इंतजाम भी वे कर रहे हैं।
प्रकृति में परिवर्तन भी पक्षियों के आवासों पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रहा है। बढ़ते शहरीकरण ने पक्षियों के लिए विशिष्ट कूड़े के साथ साथ कपास और घोंसले के लिए अन्य सामग्री आसानी से प्राप्त करना मुश्किल हो गया है। प्रकृति की विषम परिस्थिति देखकर शिवशंकर यादव ने अपने घर और आँगन में लकड़ी से 225 मनमोहक घोंसले बना लिए। सामान्य दिनों में रोजाना दो से तीन किलो चावल चिड़िया खा जाती है और बरसात के मौसम में यह मात्रा बढ़कर 12 किलो हो जाती है। वे खुद ब्रेड का चूरा बनाकर पक्षियों को खिलाते हैं और चिड़ियों का क्लिनिक भी चलाते हैं। पशु पक्षी प्रेमी शिवशंकर यादव के अनुसार शहरीकरण और बढ़ते प्रदूषण के कारण दिन ब दिन चिड़ियों की संख्या घटती जा रही है। फ्लैट कल्चर के कारण चिड़िया अपना घर नहीं बना पा रही है, इसलिए चिड़ियों के लिए भोजन और पानी की व्यवस्था अपने घर में बगीचे में वॉल कंपाउंड पर करने से चिड़ियों को जीवन सुखकर हो सकता है। पेड़ों की कटाई हो रही है, जंगल का नाश हो रहा है, इसलिए जहां कहीं जगह मिले वहां पर पेड़ लगाने की अपील भी यादव ने की है। गर्मी के दिनों का आगमन होने वाला है। चिड़िया पशु पक्षी पानी के लिए भटकते हैं। एक बार जब उन्हें भोजन और पानी मिल जाएगा तो वे वहीं बस जाएंगे और उनकी संख्या बढ़ जाएगी और चिड़ियों की चहचहाट फिर से सुनाई देगी। चिड़िया पुराने घरों के झुरमुटों और पेड़ों के तनों में रहती थी। हालांकि पुराने मकानों और हवेलियों को तोड़कर वहां हाउसिंग सोसाइटी बनाई जा रही है, इसलिए मनुष्य ने पक्षियों का सुरक्षित आश्रय छीन लिया। वन क्षेत्रों में पेड़ों की कटाई भी होती है। इस प्रजाति के कारण पक्षियों के अंडे सुरक्षित नहीं रहते। पारिस्थितिक खाद्य श्रृंखला का प्रत्येक तत्व खतरे में है। इस विकट परिस्थिति में शिवशंकर यादव का कार्य प्रेरणादायी रहा है।
फिर इनको मैं साढ़े पाँच बजे छः बजे के पहले इनको जितने इनके खाने पीने का सामान है वो डाल देता हूँ। प्लस इनको समझ लीजिए पंद्रह से बीस जगह पच्चीस जगह पानी रखा हुआ है इनके लिए, उनको रोज़ साफ़ सफाई करना, चावल उनको रोज़ डालना। जो अभी अभी ये सीजन में फ़िलहाल में दो से तीन किलो लगता, अगर यही बरसात आ जाएगी जुलाई अगस्त तो कम से कम पंद्रह से बीस किलो लगता है एक दिन। नहीं, अभी कहीं से देता वो देते हैं इसलिए वो खाते हैं, या समझ लीजिए वो एक हमारी शौक है। मैं आज का सोचता कल का सोचता नहीं, इसलिए इनकी मैं सारी व्यवस्था किया हूँ। बाकी ऊपर वाला देगा, ये देगा तो खिलाऊंगा ऐसा।
कितने घरटे आपने बनाए हैं?
ये घर के समझ लीजिए है दो सौ बयालीस वगैरह है तो दो सौ पच्चीस समझिए, दो सौ अट्ठाईस ऐसा और बढ़ रहे, अभी सौ बन रहे हैं।
और बढ़ेंगे।
हाँ, जैसे जैसे हमारे पास पैसा पर्याप्त होता है तो वो हिसाब से बनाता हूँ। उसमें बाल बच्चा भी देखना है। अभी जब हमारा रिटायरमेंट होगा तो हमारा ऐसा विचार है कि भाई इसमें चार पाँच लाख रुपया रिटायरमेंट का पैसा लगाऊँगा और इनके लिए मैं कुछ करूँगा ऐसा।
वरोरा से INBCN news के लिए चेतन लुथेड़े के साथ सुनील ताइडी की स्पेशल रिपोर्ट।